नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग आमशार कि आप लोग जहां बहुत ही अमेजिंग होंगे सुगाइसा आज मैं आप लोग उनको बताने वाला हूँ complete detail about the PM वानी दोस मेरे पास बहुत सारे सवाल बहुत सारे questions आते हैं कोल आते हैं कि सर पीम वानी क्या है कैसे काम करता है इसके बारे में पूरी जानकारी detail में बताएं तो यहां पर let me introduce you to XB Infotech Private Limited जो कि एक Noida-based company है बताएं तो आज के इस वीडियो के अंदर आपके वो सारे सवाल बताने वाला हूँ सारे सवालों के answer करने वाला जो आपके मन के अंदर हैं आप पीम वानी के बारे में जानना चाते हैं जैसे की पीम वानी है क्या कैसे हम इस पीम वानी की जो business opportunity है उसको जुड़ सकते हैं उसके साथ में कितने तरीकों से हम इसमें से कमाई कर सकते हैं कितनी कमाई कर सकते हैं और कैसे हम यहाँ पर P.D.O. बन सकते हैं और उसके लिए क्या करना पड़ेगा यह सारी जानकाली आज के इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ तो वीडियो को एंड तक जरूर दिखेगा मेरा नाम है मंजीट सिंग और आप दिख रहे हैं आपका अपना चैनल टेग गुरू मंजीट सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं कि what is PM वानी तो PM वानी जो है यह एक ऐसी योजना है पहले तो फुल फाम की बात कर लें PM वानी का जो फुल फाम है वो है प्राइम मिनिस्टर वारलेस एक्सेस नेटवर्क एंटरफेस यानि कि एक ऐसी योजना जो पूरे इंडिया के अंदर हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस प्रवाइड करने के लिए बनाई गई है क्योंकि आज भी अगर हम डिजिटल इंडिया की बात करें तो बहुत सारे ऐसे आज भी लोकेशन हैं विलेज हैं गाउं है जहां पर आज भी हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस अवेलेबल नहीं है तो अब इसी पूरे जहां पर अवेलेबल नहीं है या जहां पर अवेलेबल है वहाँ पर भी पूरे इंडिया के अंदर वायरलस नेटवर्क को इंप्लिमेंट करने के लिए हाई स्पीड डेटा जो है प्रवाइड करने के लिए सभी को यहाँ पर आपको और मुझे यानि कि हम आम जनता को जो है एक ऐसा मौका दिया गया है जिससे कि हम इंडिया के लिए कुछ कर भी सकते हैं और साथी साथ हमें कमाई भी हो सकती है अब यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कौन इसके साथ में जुड़ सकता है यहाँ पर यहाँ पर आप पर यहाँ पर आप पर यहाँ पर आप यहाँ पर और साथ में जुड़ सकता है इंटरेट की जो वह फैसलिटी है वह प्रवाइड कर सकते हैं प्यम बाने के साथ में तो अभी हम यहाँ पर देख लेते कि कितनी तरीकों से हम यहाँ पर कमाई कर सकते हैं ultimate हर इंसान जो है कमाई करना भी चाहता है तो कमाई करने के यहां पे जो है वैसे तो तीन options है एक होता है आपका PDO यानि की Public Data Office फिर होता है आपका PDO के लिए आप जो है फैंचाजी बन सकते हैं डिस्ट्रिबूटर बन सकते हैं और यहां पे दूसरा एक तीसरा point होता है विच इस PDO A ठीक है Public Data Office Aggregator अब PDO क्या है जैसे कि हमने पहले अगर कुछ समय पहले तक की बात करें तो हमें PCO होते थे Public Calling Office होते थे तो Public Calling Office क्यों थे क्योंकि उस वक्त में Mobile की Facilities नहीं थी उस वक्त Landline सभी के पास में नहीं था था इसलिए PCO होते थे जहां से लोग जाकर Call करते थे और जो भी Call करने के बाद Bill बनता था उसमें से कुछ amount जो है कुछ percentage उस PCO Owner को मिलते थे और बाकी जहां से उन्होंने सर्विस लिया है वहाँ पे जाते थी अब यहां पे क्योंकि आज की date में requirement चेंज हो गई है आज हर किसी को जो है हर किसी के पास में mobile तो है लेकिन high speed data कम price के अंदर जादा data high speed के अंदर नहीं मिल पा रहा है तो इसलिए यहां पे जो design किया गया PDO यानि की public data office और internet एक ऐसी requirement है जो I think कभी भी आप imagine करके देखें कभी भी आपको जो है internet से बोर नहीं होते है internet की requirement और बढ़ती चली जा रही है और पिछले 5 साल के अंदर हमने देखा कि internet की जो खपत है वो बहुत जादा बढ़ चुकी है और आगे भी यह और बढ़ती चली जाएगे because number of users जो है internet यूज करने वाले वो बढ़ते चले जा रहे हैं तो इसलिए यहां पे आप PDO बनके जो है इस PM बानी यूजना के साथ में जुड़ सकते हैं और कमाई कर सकते हैं दूसरा आप के पास में अप्शन है कि आप PDF के लिए अपने area के लीए अपने sector के लिए आप distributor franchise के साथ में और अच्छी कमाई कर सकते हैं मतला आप PDF भी बन सकते हैं और साथी साथ आप mysteriوسयो के लिए बनके आप जो है और ज़्यादा कमाई कर सकते हैं यह दूसरा तरीका है तीसरा जो option होता है वो होता है PDO A का अब PDO A जो है यह वो companies है जो बहुत बड़ा investment करके एक बहुत बड़ा infrastructure ready करती है और infrastructure ready करके जितने वे उनके PDO हैं उनको जो है back end से support provide करती है तो यहाँ पर let me introduce you to XB Infotech Private Limited जो कि एक Noida based company है जो है PDO A तो अगर आप जो है इन company के साथ में associate होना चाते हैं तो आपको जो है जैसी आप PDO के लिए apply करते हैं तो आपको PDO A के registration के बाद में आपको जो है इस तरह का एक device send किया जाएगा इस company के द्वारा और यहाँ पर मैं बता दूँ यह जो इनके device है यह C. के द्वारा certified हैं यानि कि PM1E के लिए जो certified devices हैं वो इस company के पास में available हैं तो market के अंदर बहुत सारे अलग अलग companies बैटी हैं जो बहुत लोग ऐसे भी हैं जो scam कर रहे हैं तो एक recommendation यह है कि आप उन companies के साथ में जाएं जहाँ पर आपको 100% believe है तो यहाँ पर मैं यह certified कर रहा हूँ कि XB InfoTech Private Limited जो है यह मैं काफी समय से इस company को जानता हूँ तो यहाँ पर आप बिल्कुल apply कर सकते हैं पीडियो के लिए आपको 100% पूरी perfect support जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगी अब यहाँ पर जो है आप बात करते हैं पीडियो कैसे बन सकते हैं पीडियो बनने के लिए या distributor बनने के लिए आपको कुछ बड़ा task नहीं करना है नीचे side पर वीडियो में एक link दिया गया है उस link पर आपको click करना है यह पूरा वीडियो देखने के बाद आपको अउस link पर click करना है और ईस link पर click करके आपका नाम किस algorithm में आप बनना करना चाते हैं आप PDO बनना चाते हैं आप distributor बनना चाते हैं या franchise लेना चाते हैं वो आपको select करना है और select करने के बाद जो है आपको आपका contact detail आपके email id बगरा देखे आपको submit कर देना है उसके बाद जो हमारी team है वो आपको call करेगी within 24 to 48 hours के बीच में call आ जाएगा बहुत सारी inquiries है हमारे पास और पिछले दो मैने के अंदर हमने आप यू कह सकते हो कि 500 से ज़्यादा पीडियो जो है वो लगवा चुके है तो अभी जो है और ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग इसमें जुड़ते चले जा रहे हैं तो आप भी पूरी scheme के योजना के बहुत बड़ा लेकर नहीं बहुत कम लेकर ही आपको एक calculation करके दिखा रहा हूं मान लेते हैं कि आपके पास में जो भी आपने PM वानी का जो device है वो आपने लगा लिया अब PM वानी का device आपने लगा लिया अब device के साथ में आपके जो है मान लगते हैं कि 120 user आपके जुड़ पाँच रुपी का Marshars का रिचारई हैं वह यहां पर 10 रुपे 5 रुपे का रिचारज भी आविलिबल है तो वह डेली 10 रुपे का रिचारघ मान के चलते हैं करते हैं तो 120 user 10 रुपी का रिचार्ज करते हैं 30 दिन के लिए तो आपकी जो कमाई होती है यहाँ पे 36,000 होती है अब यह जो 36,000 है उसमें से हम बहुत ही कम मानके चलते हैं जो आपका शेर है हम उसको मानके चलते हैं सबसे बेस वाला कि आपको let's take an example 60% आपका जो है और बाकी जो 40% है definitely वो PDO A जो कि एक बहुत बड़ा आपको support कर रहा है उसके पास जाएगा other operational activities होती हैं तो बहुत सारी चीजी होती हैं उनको भी अपना business run करना वहाँ पे चला जाता है अगर 60% आपके पास revenue आया तो आपके पास जो revenue बचाए वो है 21,600 रुपया अब क्यूंकि PDO बनने के लिए आपको internet connection जो है आपको खुद लेना पड़ता है और मान लेते हैं कि आपने internet जो connection लिया है उसमें आपने 1000 रुपया मैने का आप पे कर रहे हैं जो आपने land 9 broadband connection लिया है वो आप 1000 रुपया पे कर रहे हैं तो 21,600 में से आप माइनस कर दो 1000 रुपया तो बचता है 20,600 रुपया अब ये जो 20,600 रुपया ये आपकी एक मैने की earning है और इसके बाद जो है आप इसको 12 मैने से अगर multiply करते तो आप जो है इतने चोटे से business के साथ में एक साल के अंदर कमा लेते हैं करीब धाई लाक रुपया यानि की एक छोटा सा setup करके भी आप धाई लाक रुपया साल का कमा सकते हैं अब सोचिए की अगर आप थोड़ा सा इसको और बढ़ा देंगे जहाँ पे आपके पास में user जो है डबल हो जाएगे income भी बढ़ गई तो यहां पर एक बहुत अच्छी opportunity है इसको अगर आप करना चाहते हैं हाँ definitely जो आपको device है उनको आपको purchase करना होता है जो PM वानी के device है वो free में नहीं मिलते उसको आपको purchase करना होता है तो यह devices के आपको एक cost पे करनी पढ़ती है वो cost कितनी है वो aggregator to aggregator थोड़ सा vary करता है company to company device का vary करता है तो जो भी आपकी inquiries है बाकी सारी details जो है वो हमारी team आपको call करके बता देगी मैंने आपको income की opportunities इसके अंदर बता दी कि कितनी आपके पास में income opportunities है so guys I hope कि मैंने आपको सारे PM वानी से related जो है वो हर चीज बता दी है जो आपके questions मेरे पास generally आते हैं अगर अभी भी कोई भी कोई सवाल रह गया है कोई doubt रह गया तो आपको नीचे link दिया गया है description के अंदर उसको click करें आपके सामने Google farm open होगा वहाँ पे आपका नाम आपकी email ID आपका contact number आप PDO बनना चाहते हैं या franchise लेना चाहते हैं आपकी city कौन सी है वहाँ पर submit कर दें और जैसे आप submit करेंगे 24 से 48 गंटे के अंदर ही आपको हमारी टीम की तरफ से call आ जाएगा और वो call के मादियम से आपको फिर जो भी जानकरी चाहिए है आप हमारी टीम से में जुड़ना चाहते हैं और कमाई करना चाहते हैं और आपना एक business setup करना चाहते हैं तो ये एक बहुत अच्छी opportunity है so guys I hope कि पूरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा है तो like करें शेयर करें और जिन्होंने अभी तक चैनल को subscribe नहीं कर रहा हैं उनसे request करूंगा चैनल को subscribe कर दें साथी साथ bell का icon दबादे तक कि आने वाले वीडियो की notification आपको मिल पाएं फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ till then stay safe good bye